नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे जन्माष्टमी पर बनने वाली खास मिठाई। ये है जो वो श्री कृष्ण जी की फेवरेट मिठाई है, यानी हर मंदिरों में इसका भोग लगाया जाता है। इस मिठाई का बनाने में बिल्कुल आसान है और बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी मिठाई है। दोस्तों, जन्माष्टमी पर जो ये बर्फ़ी बनती है वो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बिल्कुल ईजी तरीके से और कम टाइम में आपकी बर्फ़ी बनकर रेडी हो जाएगी। ना ही कोई झंझट होगा आपको मावा निकालने का या कोई और झंझट भी नहीं होने वाली है आपकी। सात से दस मिनट में आपकी ये बर्फ़ी बनकर रेडी हो जाएगी। और दोस्तों, ये इतनी हेल्दी है कि आपकी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है मिठाई। इस बर्फ़ी में इतने मेवे पड़ेंगे कि ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी और इसको स्टोर करके भी बड़ी ही आसानी से आप रख सकते हैं कम से कम एक महीना। तो चलिए बनाते हैं जन्माष्टमी पर भोग लगने वाली मिठाई। ये है मावा मिठाई। चलिए बनाते हैं मावा मिठाई को। दोस्तों, यदि आप हमारे बताए गए तरीके से इसको बनाएंगे तो आपकी ना तो बर्फी टाइट पड़ेगी, ना ही आपकी ज़्यादा नर्म रहेगी, बिल्कुल परफेक्ट रहेगी आपकी बर्फी और ना ही आपकी बर्फी बिखरेगी। तो चलिए बनाते हैं मावा मिठाई। मावा मिठाई बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैं ले लेती हूँ कढ़ाई। गैस पर रख दे कढ़ाई और इसमें चार चम्मच देसी घी डाल लें, क्योंकि कोई भी मिठाई हम अगर देसी घी में बनाते हैं तो वो बहुत ही टेस्टी बनती है और हेल्दी भी बनती है। तो चार चम्मच मैंने ले लिए हैं यहाँ पर देसी घी और चार चम्मच के करीब ही मैं ले लेती हूँ यहाँ पर बादाम। जो बादाम है दोस्तों वो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी बेनिफिटेड हैं, हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं बादाम। बादाम में प्रोटीन काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, फाइबर भी इसमें काफ़ी होता है और मेटाबॉलिज्म को भी ये तेज कर देता है। और जो बादाम होते हैं विटामिन ई की प्रचुर मात्रा इनमें पाई जाती है। तो कुल मिलाकर ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दिमाग को तेज करना हो या फिर हड्डियों को मजबूत करना है तो आप बादाम का सेवन कर सकते हैं। बादाम हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छे रहते हैं। तो इस तरीके से आपने चार चम्मच के करीब बादाम लेने हैं। मैं इस तरीके से ले रही हूँ। कोई भी आप कटोरी वगैरह या चम्मच सेट कर ले अपने घर का, उसी से आपने सारी चीजें डालनी हैं। आप देखिए मैं किस तरीके से डाल रही हूँ और कितनी कितनी डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ चार चम्मच के करीब बादाम लिए हैं, या फिर आपके घर में इस तरह की कोई कटोरी हो उसे सेट कर ले, आप इस तरीके से ले लें। आधी कटोरी मैंने बादाम लिया है। इसको हमने रोस्ट करना है, ज़्यादा भी हमने रोस्ट नहीं करना है कि इसका कलर ही ज़्यादा ब्राउन हो जाए, बस हल्का सा हमने इसको रोस्ट करना है। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे बादाम तो रोस्ट हो चुके हैं।
जैसे ही ये रोस्ट हो जाएंगे इसको आपने निकाल लेना है एक प्लेट में। अब उसी घी में, क्योंकि घी बचा रहेगा, अब इसी घी में हम ले लेते हैं काजू। काजू भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से आपने काजू भी उतने ही लेने हैं। मैंने चार चम्मच ही काजू लिए हैं। काजू भी आपने हल्का सा रोस्ट करना है। काजू भी जो है वो शरीर को एनर्जी देता है और खून बढ़ाने में भी हमारी बहुत ही मदद करता है काजू। कमजोरी दूर करनी हो या हड्डियों को मजबूत करना है तो आप काजू का सेवन कर सकते हैं। ये कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में भी हमारी काफ़ी मदद करता है और पाचन शक्ति को भी ये बेहतर बनाकर रखता है। कुल मिलाकर जो काजू भी हैं वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो इस मिठाई में जो हम मावे डाल रहे हैं वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। आप इनका वैसे भी सेवन कर सकते हैं और इस मिठाई में तो ये कमाल की चीज है। तो इस तरीके से आपने काजू भी ले लेने हैं और इनको रोस्ट करना है, हल्का ही रोस्ट करना है। जैसे थोड़ा सा कलर चेंज होगा बस आपने इसको निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों मेरे ये निकल चुके हैं। अब आपने तीसरी चीज लेनी है इसमें, ये है दोस्तों गोंद। गोंद दो तरह का होता है, एक गोंद कतीरा होता है और ये कीकर का गोंद है। दोस्तों ये जो दोनों ही गोंद है, दोनों प्रकार के गोंद है, वो खाने के काम आते हैं। जो ये गोंद कतीरा है वो गर्मियों में यूज होता है और जो कीकर वाला गोंद है वो सर्दियों में मेनली यूज होता है। दोनों ही हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। और जो गोंद कतीरा होता है इसे हम भिगो कर यूज करते हैं। कीकर वाला गोंद होता है उसे हम रोस्ट करके यानी भून कर इसको घी में भून कर फिर इसका सेवन किया जाता है। तो यहाँ पर आपने लेना है कीकर वाला गोंद, जिसको बबूल गोंद भी बोला जाता है। तो ये वाला गोंद लेना है आपने। ये मैंने लिए हैं दो चम्मच। इसको दोस्तों अच्छे से भून लेना है यानी रोस्ट कर लेना है, क्योंकि अगर इसमें थोड़ी सी भी कमी रह गई तो ये कच्चा कच्चा लगेगा और आपके दांत में चिपकेगा और इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो इसको भूनते हुए थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है, बहुत ही केयरफुली इसको भूनना है। एक भी पीस हमारा बिना भुने नहीं रहना चाहिए। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से आपने ये भी भून लेना है। ये मेरा भुन चुका है, अब इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पर आपने खास ध्यान देना है कि गोंद कतीरा आपने नहीं यूज करना है। यदि गोंद कतीरा आप यूज करेंगे तो आपकी जो बर्फी बनेगी वो थोड़ी कड़वाहट सी लाएगी, तो वो तो आपने नहीं यूज करना, वो हम भिगो कर ही यूज करते हैं। तो इस तरीके से आपने कीकर वाला गोंद यानी बबूल गोंद ही आपने लेना है। तो ये मेरा भुन चुका है, इसको भी हम निकाल लेते हैं अलग प्लेट में। उसी प्लेट में आप निकाल लीजिए। अब जो घी बचा है थोड़ा सा, इसमें हम डाल लेते हैं मखाने। मखाने आपने एक कटोरी लेनी है, लगभग सात से आठ चम्मच आपकी ये मखाने होंगे। तो आपने मखाने इस तरीके से ले लेने हैं। मखानों में वेट कम होता है और फ्लावट में ये ज्यादा लगते हैं। तो इस तरीके से आपने ये मखाने लेने हैं। जो मखाने होते हैं दोस्तों वो भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं। स्किन के लिए काफ़ी फायदेमंद है, वजन को भी आप कम कर सकते हैं इसको खाकर, हार्ट के लिए काफ़ी फायदेमंद है और ब्लड शुगर लेवल भी इससे कंट्रोल में रहता है। हड्डियों को मजबूत बनाने में भी ये बहुत ही कारगर चीज है, तो आप मखानों का सेवन कर सकते हैं। और जब इस बर्फी में ये सारी चीजें डल जाएंगी तो सोचो कितनी हेल्दी हो जाएगी ये बर्फी। तभी तो कान्हा जी को ये बर्फी पसंद है, क्योंकि इसमें इतने मेवे भरपूर मात्रा में होते हैं और शरीर को ताकत भी देते हैं। तो इस तरीके से मेरे रोस्ट हो चुके हैं, बस हल्का सा ही आपने रोस्ट करना है इनको। ये मेरे रोस्ट हो चुके हैं और सारे निकाल लें आप, उसी प्लेट में आप निकाल सकते हैं सारे मेवों को। तो इस तरीके से मैंने डाल लिया है। अब हमारा घी खत्म हो चुका है इसमें कढ़ाई में। यदि आपका घी थोड़ा सा बचा हुआ है तो आप घी और ना डालें, यदि घी नहीं है बिल्कुल भी तो एक चम्मच आप घी डाल लें, देसी घी आप यूज करें। देसी घी में जो आपकी मिठाई बनेगी ना बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो ये भी गर्म कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम खरबूजे के बीज। यहाँ पर आप तरबूज के बीज भी यूज कर सकते हैं, खरबूजे के बीज भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ले रही हूँ खरबूजे के बीज। ये भी काफी हेल्दी होते हैं हमारी बॉडी के लिए। और दोस्तों यदि आप इनको तल कर यूज करते हैं तो बहुत खाने में टेस्टी लगते हैं और बॉडी के लिए भी काफी हेल्दी हो जाते हैं। एक तो इसमें घी होता है, ऊपर से ये खुद ही इतने शक्तिशाली होते हैं। तो इस तरीके से आपने ये भी रोस्ट कर लेने हैं। दिमाग को तेज करने के लिए इन बीजों का बहुत ही यूज किया जाता है। तो इस तरीके से मैंने ये भी भून लिए हैं। बस एक सेकंड के अंदर आपके ये बीज भून जाएंगे, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, ज्यादा आपने नहीं भूनने हैं, नहीं तो फिर कड़वाहट सी आ जाएगी यदि आप इनको ज्यादा भूनेंगे। तो आपने और दूसरी चीज लेनी है। अब हम इसको नहीं निकालेंगे, कढ़ाई में ही रहने देंगे। ये मैंने लिया है जो सूखा नारियल होता है उसका, ये मैंने इसको घिस कर ले लिया है इसका पाउडर। आप जो नारियल का बुरादा मिलता है वो भी आप ले सकते हैं। ये भी मेरे पाँच से छह चम्मच है नारियल के बुरादे के। ये मैंने इस तरीके से जो गोला होता है घर में उसको कद्दूकस करके मैंने ये लिया है। तो आप भी इस तरीके से अगर आपके घर में गोला है तो उसको कद्दूकस करके ले लीजिए, या फिर नारियल का बुरादा भी आप ले सकते हैं। अब इसको भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। बस हल्का सा ही आपने रोस्ट करना है, बिल्कुल एक दो सेकंड के अंदर ये रोस्ट हो जाते हैं। कढ़ाई हमारी गर्म ही है, आप चाहे तो गैस बंद कर दें या फिर सिम कर दें बिल्कुल। और ये दोस्तों मेरा सारा मटेरियल जो है वो भून चुका है। आप चाहे तो इसमें किशमिश भी यूज कर सकते हैं और खसखस भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ खसखस भी नहीं ले रही हूँ, ना ही मैं किशमिश ले रही हूँ। आप चाहे तो और भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। तो ये तो मैं साइड कर देती हूँ। आप गैस पर चढ़ाते हैं एक पैन, उसमें डाल लेते हैं दो कटोरी के करीब चीनी। आप मीठा कम भी ले सकते हैं, जैसा आप मीठा खाते हैं। यदि आपको शुगर वगैरह है तो आप यहाँ पर शुगर फ्री पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं चीनी की जगह, या फिर आप मिश्री भी यूज़ कर सकते हैं। उससे हमारी जो बर्फ़ी बनेगी वो काफ़ी हेल्दी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ चीनी, दो कटोरी मैंने चीनी डाली है और जितनी मैंने चीनी डाली है ना उससे आधा मैं पानी डालूंगी, एक कटोरी पानी डालेंगे। आप जितनी भी आप चीनी लें बस उससे आधा आपने पानी डालना है और इसको मेल्ट होने देना है चीनी को। जब तक हमारी चीनी मेल्ट हो जाएगी तब तक हम दूसरा काम निपटा लेते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों मेरे ये जो रोस्ट किए थे मैंने बादाम काजू वगैरह वो भी ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसको ग्राइंड करेंगे, इसका दरदरा सा पाउडर बनाएंगे। मिक्सी जार लेना है आपने और इस तरीके से देखिए मैं पहले बादाम को पीस लेती हूँ। बस आपने दरदरा सा इसको पीसना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, क्योंकि बिल्कुल फाइन पाउडर बनाएंगे तो बर्फी में इसका पता ही नहीं चलेगा। जैसे आप डलिए वाला इसको बनाएंगे, दरदरा सा कूटेंगे तो जो बर्फी आप खाएंगे ना बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी, क्योंकि उसमें सारे इंग्रेडिएंट थोड़े थोड़े आते रहेंगे तो आपको बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। इस तरीके से मेरे जो बादाम है वो भी मैंने कूट लिए हैं और अब डालेंगे इसमें जो और चीजें डालें, या तो आप एक एक करके इसको ग्राइंड कर लें, दरदरा सा पीस लें, या फिर जैसे मैं ले रही हूँ मैंने मखाने भी डाल दिए हैं, काजू भी, और आधे मैं लूंगी इसमें जो मैंने बबूल गोंद लिया था, आधा मैं इसमें डाल लेती हूँ मिक्सी में, आधा मैं ऐसे ही रखूंगी बिना कूटे हुए। तो इस तरीके से मैं डाल लेती हूँ और मैं इसका पाउडर सा बना लेती हूँ। बस दरदरा आपने कूटना है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो देखिए दोस्तों ये भी मेरा दरदरा सा कूट चुका है। एक साथ हम इन चीजों को मिला लेंगे। अब दोस्तों जो मेरा बचा हुआ है गोंद, भुना हुआ गोंद, वो भी मैं इसमें मिला लेती हूँ। आप चाहे तो सारे गोंद को ग्राइंड कर सकते हैं या फिर आधा ऐसे छोड़ सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब देखिए दोस्तों जैसे हमारे जो मेवे थे वो हमने पीस लिए हैं। अब चलते हैं अपनी चाशनी के पास। ये देखिए दोस्तों हमारी चीनी मेल्ट हो चुकी है अच्छे से। अब इसको थोड़ा सा और पका लेते हैं। हमने बस इसकी एक तार की चाशनी बनानी है। जब तक इसमें एक तार आए तब तक ही आपने इसको पकाना है। जब तक दोस्तों ये पकती है तो हम एक काम और निपटा लेते हैं। हमने ली है एक थाली, इसमें हम थोड़ा सा घी डाल देते हैं और इसको ग्रीस कर देते हैं ताकि जब हम इसमें बर्फी जमाए वो चिपके नहीं। तो इस तरीके से आपने थाली लेनी है या प्लेट लेनी है और इस पर घी लगा लें। ये देखिए दोस्तों अब मेरी ये पक चुकी है, चाशनी बन चुकी है, एक तार बन रहा है, देखिए आप देख रहे हैं। इस तरीके से ही बस आपने इसको पकाना है। एक ही तार बनना चाहिए, ज़्यादा आपने नहीं पकानी है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पकाएंगे ना तो आपकी जो बर्फ़ी है वो हार्ड बनेगी। तो हार्ड तो हमने नहीं बनानी, बस इतनी ही हमने चाशनी बनानी है। अब इसको रख देते हैं साइड। अब अगला काम क्या करेंगे, हमने लेनी है वही कढ़ाई, ये देखिए, और इसमें जो हमने अभी पीसे थे अपने मेवे वो हम इसमें डाल लेते हैं। आप चाहे तो गैस बंद कर सकते हैं स्टेज पर, या फिर गैस को बिल्कुल स्लो कर दें। वो जो सारा मेवा था हमने इसमें डाल लिया है और इसको मिक्स कर देते हैं। अब जो चाश बनी है इसको हम धीरे-धीरे इसमें डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। या तो आप गैस को सिम कर दें या फिर बंद ही रखें। अब दोस्तों सारी जो चाश है इसमें डाल दी है हमने और इसको मिक्स करना है। बस थोड़ी देर, दो तीन मिनट आपने चलाना है, ये थोड़ा सा टाइट सा हो जाएगा। जैसे चाशनी वगैरह है वो सारे अच्छे से मिक्स हो जाएगी। बस इतना ही हमने इसको पकाना था, क्योंकि यदि आप ज़्यादा पकाएंगे इसको तो हमारी जो बर्फ़ी बनेगी वो हार्ड बनेगी। तो हमने गैस इसी स्टेज पर बंद कर देनी है और इसको डाल लेते हैं घी से ग्रीस की हुई थाली में। और इसको ऊपर से या तो आप चांदी का वर्क लगा सकते हैं, अगर नहीं लगाना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। मैंने चांदी का वर्क लगा लिया है और ऊपर से मैं इसको गार्निश कर लेती हूँ पिस्ता के साथ। आप बादाम भी लगा सकते हैं, पर बादाम लगाने की आपको जरूरत नहीं, क्योंकि बर्फ़ी में पहले ही बादाम है। तो इस तरीके से मैंने गार्निश कर लिया है पिस्ता के साथ। बस आप इसको थोड़ा सा सेट होने के लिए रख दें। दस मिनट में ये आपकी इतनी बढ़िया बर्फ़ी बनकर रेडी हो जाएगी, सेट हो जाएगी। पूरे दस मिनट के बाद आप इसको पीसीज में काट सकते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, दस मिनट के बाद मैं इसको दिखा रही हूँ आपको। इसके मैं अब पीसीज काट लेती हूँ। बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। इसके देखिए मैंने पीसीज कर लिए हैं। अब इसका पीस मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ और तोड़ के दिखाती हूँ। ये लीजिए दोस्तों, देखिए कितना अच्छा मेरा पीस निकला है और अंदर से भी पूरा अच्छे से है, ना ये ज़्यादा टाइट है ना ज़्यादा नरम है। और ये इसी तरीके से आपका रहेगा, टाइट बिल्कुल भी नहीं रहेगा। आप इसको एक महीने तक कम से कम स्टोर करके रख सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप अगर बर्फ़ी बनाएंगे, कान्हा जी का प्रसाद बनाएंगे तो आपके कभी भी खराब नहीं होगा ये, और ना ही दोस्तों आपका बिखरेगा और ना ही नरम पड़ेगी ज़्यादा, ना ही आपकी ये हार्ड बनेगी। तो इस तरीके से अगर आप बर्फ़ी बनाएंगे तो आपकी बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो दोस्तों इस जन्माष्टमी आप भी इस तरीके से कान्हा जी का प्रसाद बनाइए, मावा बर्फ़ी बनाइए, आपकी जो बर्फ़ी है बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.